हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ की DOE की तरफ से आपको मैथ्स में हिंदी मीडियम में एक support material की बुक मिली है सेशन 2023 टू 24 की, है ना। इस बुक में हमने अपना चैप्टर नंबर टू स्टार्ट कर रखा है बहुपद। तो आज की क्लास में मैं आपको क्वेश्चन नंबर थर्टी एंड थर्टी वन कराने वाली हूँ। ऊपर के क्वेश्चन हैं चैनल पे, आप वहाँ से कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्टी से। इसमें आपसे क्या कह रहा है, गुणनखंड कीजिए। तो आपको यहाँ पर दे क्या रखा है, पहले आप वो यहाँ लिख लो। तो आपको दे रखा है x cube plus six x square plus eleven x plus six दे रखा है। इसके गुणनखंड करने हैं। देखो सबसे बड़ी घात है तीन, तो इसमें तीन गुणनखंड निकलेंगे, है ना। तो आप क्या करो, मैंने क्या किया यहाँ पर इस सिक्स एक्स स्क्वायर को दो पार्ट में लिख दिया, five x square plus x square. ऐसे इलेवन एक्स को भी मैंने दो पार्ट में लिख दिया, six x plus five x, ठीक है। याद रखना आप जब भी दो पार्ट्स में लिखो इस तरीके से लिखना कि जब वापसी उन्हें जोड़ो ना तो वही नंबर आना चाहिए जो आपको क्वेश्चन में दिया था, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कितने पद हैं, छः पद हैं। तो मैं तीन तीन का एक ग्रुप बना रही हूँ। तो कैसे बनेगा, मैंने एक ये ले लिया, एक फाइव एक्स स्क्वायर ले लिया, ठीक है, और एक प्लस का सिक्स एक्स ले लिया। कौन कौन से लिए हैं वो यहाँ देखो एक बारी, एक ये लिया, एक ये लिया है और एक ये। अब जो बच गए हैं उनको अलग लिख दिया है, यहाँ एक्स स्क्वायर बचा एक, फाइव एक्स बचा और एक सिक्स बचा। तो इन तीनों का एक ग्रुप बनाया है, इन तीनों का एक। पहले वाले ग्रुप में से एक्स उभयनिष्ठ हो रहा है तो अंदर बचा एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स। दूसरे वाले में से कुछ भी उभयनिष्ठ नहीं हो रहा तो वन उभयनिष्ठ कर लिया, तो एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स। तो एक्स प्लस वन एक ब्रैकेट में लिख दिया क्योंकि ये दोनों ब्रैकेट सेम है, और यहाँ लिख दिया x square plus five x plus six. अब पहले वाले ब्रैकेट को तो मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, दूसरे ब्रैकेट में मैंने मिडल टर्म स्प्लिट लगा दी, बीच वाला पद जो है उसे फिर दो भागों में बांट दिया, two x plus three x और ये सिक्स ऐसी है। अब इनकी एक पेयरिंग कर दी, इनकी एक पेयरिंग कर दी, ठीक है, दोनों के एक एक जोड़े बना दिए। यहाँ से एक्स उभयनिष्ठ लिया पहले वाले जोड़े में से तो एक्स प्लस टू बचा, दूसरे वाले में से थ्री उभयनिष्ठ लिया तो यहाँ पर क्या बचा, एक्स प्लस टू बचा, ठीक है। तो एक एक्स प्लस वन तो बाहर ऐसी ही है, एक एक्स प्लस टू आ गया और एक एक्स प्लस थ्री आ गया। ये आ गए इसके गुणनखंड। देखो तीन बोले थे, तीन ही निकले हैं। क्लियर हो गया क्वेश्चन थर्टी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपसे क्या कह रहे हैं, यदि x square plus y square forty nine हो तथा x minus y three हो तो x cube minus y cube का मान ज्ञात करो। तो कैसे करेंगे इसमें, सबसे पहली बात देखो, ये आप पे क्वेश्चन नंबर थर्टी था, ठीक है। तो थर्टी वन आपसे कह रहे हैं आपको x cube minus y cube निकालना है।
तो अगर मैं सर्वसमिका देखूं तो वो होती है एक्स माइनस वाई, दूसरे ब्रैकेट में होता है x square plus x y plus y square. देखो एक्स माइनस वाई का मान आपको क्वेश्चन में दे रखा है और x square plus y square का मान भी दे रखा है, पर एक्स इंटू वाई का मान नहीं दे रखा। तो पहले आप इसका मान निकाल लो। अब वो कैसे निकालोगे, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर लगा दो, x square plus y square minus का टू एक्स वाई होता है। एक्स माइनस वाई का मान आपको कितना दे रखा है क्वेश्चन में, थ्री दे रखा है। X square plus y square का मान फोर्टी नाइन है, माइनस का टू एक्स वाई ऐसी है। तो nine is equals to forty nine minus का टू एक्स वाई, तो टू एक्स वाई बराबर में कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन माइनस नाइन, तो वो आ जाएगा फोर्टी। तो एक्स वाई यहाँ से कितना आ गया, ट्वेंटी। अब आप अपनी सर्वसमिका में सिर्फ मान रख दो और आपका आंसर आ जाएगा। तो एक बार मैं दोबारा से यहाँ पर वो सर्वसमिका लिख लेती हूँ। मैं एक्स वाई को इधर लिख रही हूँ और एक्स इंटू वाई को इधर लिख रही हूँ, क्यों? क्योंकि इन दोनों का मान मिला के दे रखा है। तो यहाँ पर मुझे एक्स माइनस वाई थ्री दे रखा है, x square plus y square forty nine दे रखा है और एक्स इंटू वाई ट्वेंटी मैंने निकाला है, तो ये हो गया सिक्सटी नाइन। तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री सिक्स जा एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ये आपका मान आ गया x cube minus y cube. Clear है? ये आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। तो आज की क्लास में दो क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं, थर्टी एंड थर्टी वन। आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में करेंगे। डेली बेसिस पे आपको हिंदी मीडियम की support material की वीडियोस मिल रही हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे जब भी वीडियोस अपलोड हों। और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि इस चैनल पे support material के सॉल्यूशंस मिलने स्टार्ट हो गए हैं, ताकि वो भी एग्जाम से पहले चैप्टर्स की प्रिपरेशन कर सकें। आपको वीडियो अच्छी लगी आप लाइक ज़रूर कीजिए इन वीडियोस को। Thank you.